वेल दोस्तों अक्षे कुमार की आने वाली फिल्म सुरेवनसी का जो एक गाना है उससे बहुत बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रही है जी हाँ उसी बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं तो दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले टॉप उपन फैक्स को ताकि आपको बॉलिवुड की हर खबर मिले सबसे पहले अब दोस्तों बात करें फिल्म सुरेवनसी की तो पहले आपको बताते चलें कि जो फिल्म है वो अभी तक रिलीस कर दी गई होती लेकिन लॉकडाउन ह गया और लॉकडाउन के वज़े से दर्सकों को काफी लंबा इंतिजार करना पड़ रहा है दोस्तों कहा ये भी जा रहा था कि इद पर ये जो फिल्म है ये आउट कर दी जाएगी लेकिन इद पर भी आउट नहीं हुई अब दोस्तों खबरे ये सामने आ रही है कि ये जो फिल्म है सुरेवनसी ये दिवाली पर जरूर आउट कर दी जाएगी अब दोस्तों देखना काफी दिल्चस्प होने वाला है कि क्या दिवाली पर आपको ये फिल्म देखने को मिलती है या नहीं वेल दोस्तों अगर बात करें इस फिल्म के गाने की तो आपको बताते चले कि इस फिल्म में काफी जबज़स्त और धमाकेदार गाने होने वाले हैं दोस्तों आपको बताते चलें कि खबरे ये भी सामने आ रही है कि नाजा नाजा मित्रा तो दूर एक जो पाव धरिया का गाना था वो भी इस फिल्म के अंदर आपको देखने को मिलेगा साथी साथ आपको बताते चलें दोस्तों कि ये गाना जो है आपको जल्दी सुनने को मिल जाएगा दिवाली से पहले क्योंकि दोस्तों फिल्म का ट्रेलर तो आउट हो चुका है और जो बस था वो तो अब खतम हो चुका है सुर्यवंसी का अब जो फिल्म के ट्रेलर का जो बस था वो तो खतम हो गया लेकिन अब अगर फिर से मेकर्स को बस क्रियेट करना है लोगों के अंदर तो उनको कुछ ना कुछ नया धमाका करना पड़ेगा अब दोस्तों इसी वज़े से कहा ये जा रहा है कि इस फिल्म के जो गाने है वो हाल ही में आउट हो जाएंगे और आउट होने के बाद जो है वो फिर से एक बार लोगों के मन में और लोगों के अंदर बस बन जाएगा अब दोस्तों बात करें इस गाने की तो आपको बताते चले जो नाजा नाजा मित्रा तो दूर गाना होने वाला है पाव धरिया का इस फिल्म के अंदर वो थोड़ा रोमेंटिक होगा और अक्षे कुमार के साथ काफी जादा कॉमेडी वाले अंदाज में केट्रिना कैफ और दोस्तों अपना राय जो है उसको कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं वहीं सब्सक्राइब करें टॉप उपन फेक्स ताकि आपको हर अपडेट मिले सबसे पहले धन्यवाद